भारत और उस्टेलिया के बीच खेली जा रही पांच बंडे मैचों की सीरीज के तीसरे मुकाबले में भार्टे टीम को हार का मुँ देखना पड़ा और इसी हार के बाद अगले दो मुकाबलों में टीम इंडिया में कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं ऐसे में खबरों की माने तो MS धोनी कोई सीरीज के अगले दोनों ही मैचों में आराम देकर रिशप पंद को मुका दिया जा सकता है राची में खेलेगी तीसरे वंडे मैच के बाद प्रेस कॉंफरेंस में बले बाज कोच संजे बांगर ने चर्चा की बांगर ने प्रेस कॉंफरेंस के दोरान कहा कि आगामी विशुकप की तैयारियों को देखते हुए अगले दोनों मुकाबलों में टीम में कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं कोहली ने कहा कि वर्ल्ड कप के लिहाज से ये बदलाओ अभी टीम में काफी जरूरी है लेकिन हमारा ध्यान होगा कि हम भारत को जादा से जादा मैच जिताएं आपको बता दे कि कप्तान खोली ने एक शांदार 123 रनों की पारी जरूर खेली लेकिन पूरी टीम 281 पर ओल आउट हो गई थी और इस सीरीज में उस्टेलिया की पहली जीत से आप सीरीज 2-1 पर आ गई है ऐसे में अब देखना होगा कि आखिर MS धोनी के साथ साथ टीम इंडिया में और कौन से बदलाओं देखने को मिलते हैं फिलाल इस खबर में इतना ही आप भी इस खबर को लाइक करें शेयर करें साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन स्पोर्ट्स को भी अभी सब्सक्राइब करें